दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि आप अपने Axis Bank के क्रेडिट कार्ड के बिल को किस तरह से Payment कर सकते हैं। इसके लिए मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, आप एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने Axis Bank के क्रेडिट कार्ड को किस तरह से Payment कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को Axis Bank का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर कार्ड वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो करंट आउटस्टैंडिंग अमाउंट है ये फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ पे करना है मुझे। तो इसे ही मैं आप सभी को पे करके दिखाना हूँ। बहुत ही ईजी तरीका होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरह से इसका Payment होने वाला है। बस इसके लिए आप सभी को अपना क्रेडिट कार्ड का जो भी डिटेल्स है उसको पहले यहाँ पर फीड कर लेना है। फीड करने के बाद इस तरह का आपका भी पूरा डिटेल्स आ जाएगा। डिटेल्स आने के बाद आप सभी को सबसे पहले इस वाले पेज पर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आप टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह जो भी बेसिक डिटेल्स होता है वो पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास Axis Bank का account नहीं है फिर भी आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं आपके रजिस्टर्ड नंबर से। इसके लिए आपको कोई भी Axis Bank पे account खोलने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और यहाँ पर सबसे ऊपर जो आप होम का बटन देख रहे हैं, होम वाले बटन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पे माई उन इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, आप सभी का जो भी रजिस्टर्ड आपने क्रेडिट कार्ड ऐड करके रखा है, क्रेडिट कार्ड आपको सारे यहाँ पर आ जाएंगे। अभी जैसे आप देख सकते हैं मेरा फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ पे करना है। ये टोटल ड्यू अमाउंट है और इसके बाजू में जो है मिनिमम ड्यू है। तो आप लोगों को कभी भी मिनिमम ड्यू Payment मत कीजिएगा, जो आपका Payment हो वो टोटल ड्यू Payment ही कीजिएगा। अगर आप मिनिमम ड्यू करते हो तो उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता है, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा Payment पूरा ही कीजिएगा आप। और उसके बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जैसे मैंने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक अमाउंट वाला ऑप्शन भी आ रहा है। अगर आपके पास टोटल Payment में नहीं है, जैसे फोर्टीन थाउजेंड नहीं है, तो आप मिनिमम जितना भी Payment है आप सभी के पास वो भी यहाँ से डाल सकते हैं। डालने के बाद यहाँ पर आपको पूछ रहा है कि आपको किस तरह से Payment करना है। Axis Bank का आपके पास account नहीं है तो अदर बैंक वाले ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जैसे आपको ओके करना है कंफर्मेशन के लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कितना Payment करना है। बस उसके लिए आपको यहाँ पर कंफर्म कर देना है। जैसे कंफर्म करेंगे यहाँ पर आप सभी के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा और यहाँ पर आप सभी का कार्ड डिटेल्स वगैरह अगर आपने फिल नहीं किया तो कार्ड डिटेल्स फिल कर लेना है। और उसमें भी कार्ड डिटेल फिल करने के बाद आपको अपना account डिटेल्स वगैरह सब कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद जैसे आपको यहाँ पर नीचे पे नाउ वाला ऑप्शन दिख रहा है, बस इसके ऊपर सिंपली आप सभी को क्लिक कर देना है। पे जैसे मैं पे नाउ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पर मुझे एक ओटीपी आ जाएगा मेरे बैंक के थ्रू। ओटीपी को जैसे यहाँ पर एंटर करना है। एंटर करने के बाद सबमिट कर देना है। इस तरह से आप अपने Axis Bank के क्रेडिट कार्ड के Payment को बड़ी आसानी से कर सकते हो। वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यार।